नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल पर। और आज मैं नया नॉवल शुरू करने जा रही हूँ इंद्रजीत जी के फरमाइश पर। Prakash Bharti का ये नॉवल है और नाम है लाश की वापसी। बताओ ना क्या हुआ, कांता ने पूछा। अजय ने बेचैनी से अपनी कुर्सी में पहलू बदला। लाश गुम हो गई। कांता बुरी तरह चौंकी। क्या? इससे पहले कि लाश के बारे में किसी और को पता चले, अजय शांत स्वर में बोला, अगर उस एम्बेसडर कार का पता लग जाता जिसकी डिक्की में लाश बंद है और मैं उसे दोबारा हासिल करने में कामयाब हो जाता हूँ, हम अभी भी बच सकते हैं। साफ साफ बताओ क्या बात हुई है। लाश किसी और के कब्ज़े में पहुंच गई है। ये ये कैसे हो गया? अजय ने गहरी सांस ली। ये लंबी कहानी है, सिर्फ इतना समझ लो अब बचाव की एक ही सूरत है। क्या? लाश की वापसी। मेघदूत होटल में आठवें खंड पर स्थित वो रूम स्वीट्स शानदार था। कूलर की ठंडी नम हवा और रेडियो से उभरते धीमे पाश्चात्य संगीत ने मिलकर सुखद वातावरण को काफ़ी हद तक रोमांटिक टच भी प्रदान कर दिया था। लेकिन वहाँ मौजूद इकलौती स्त्री के चेहरे पर गहन विचारपूर्ण भाव थे। रेशमी गाउन में लिपटी वह लंबी आरामदेह सोफे पर बैठी थी। ऊंचे कद और तनिक मांसल शरीर वाली लगभग बयालीस वर्षीय वह स्त्री सुंदर होने के साथ साथ आकर्षक व्यक्तित्व की स्वामिनी भी थी। उसके सामने मेज पर एक ट्रे में विस्की की तीन चौथाई से भी ज़्यादा भरी बोतल, आइस क्यूब से भरे बाउल, सोडे की चार बॉटल्स और एक बॉटल ओपनर मौजूद थे। ट्रे के पास ही सिगरेट्स के करीब आधा दर्जन टोंटों से भरी एक राखदानी रखी थी। स्त्री के दाएं हाथ में सोडा मिश्रित विस्की का आधे से अधिक भरा ग्लास था और बाएं हाथ की दो उंगलियों में फंसा ताज़ा सुलगाया सिगरेट उसके होठों के इतने पास था कि सिगरेट का धुआं उसकी आंखों में घुस रहा था। मगर इसकी कोई परवाह किए बगैर सोफे पर सीधी तनी बैठी वो अपलक सामने दीवार को ताक रही थी। अचानक उसने अपनी आंखें मिचमिचाई, फिर उन्हें बंद कर लिया और कई पल उसी तरह बैठी रही। अब उसके चेहरे पर किसी की प्रतीक्षा कर रही होने के कारण उत्पन्न तनावपूर्ण भाव की स्पष्ट दृष्टिगोचर हो रहे थे। उसने बेचैनी से पहलू बदला, फिर आंखें खोलकर अपनी रिस्ट वॉच पर निगाह डाली। साढ़े छः बजे थे। उसने विस्की का बड़ा सा घूंट लेकर ग्लास मेज़ पर रख दिया और सोफे के पुष्ट से पीठ सटाकर सिगरेट के कश लेने लगी। वो जानती थी उसे इस तरह व्याकुल नहीं होना चाहिए। टेलीफोन की घंटी बजने या दरवाजे पर नॉक दी जाने में कई घंटे का वक्त भी लग सकता था, इसलिए उसे सब्र के साथ इंतज़ार करना चाहिए।
उसने ऐसा ही करने का फैसला कर लिया। इंतज़ार के दौरान विस्की पीने की रफ्तार को भी सुस्त रखना ही बेहतर होता। उसने मन ही मन कहा, वरना विस्की उस पर हावी हो जाएगी और वो ये होने नहीं देना चाहती थी। उसने अंतिम गश्त लेकर सिगरेट ऐशट्रे में कुचल दी। गिलास उठाकर विस्की सिप की, फिर गिलास वापस रखकर सोफे पर बगल में पड़े अखबार पर निगाह डाली। वो विराट नगर से निकलने वाला एक राष्ट्रीय स्तर के अखबार ताज़ा समाचार के पिछले रोज़ की प्रति थी। वो पहले भी इस अखबार को शुरू से आखिर तक पूरा पढ़ चुकी थी, लेकिन फिर उसे उठाया और खोलकर अपनी गोद में फैला लिया। बीच वाले दाएं पेज पर छपे उस समाचार का हर एक लफ्ज़ वो पहले भी ध्यानपूर्वक पढ़ चुकी थी, लेकिन उसकी निगाहें पुनः उसी पर जा टिकी। वो समाचार विक्की सबरवाल और युवा संसद सदस्य विनय मल्होत्रा के अगले रविवार होने वाले विवाह के संबंध में था। विक्की सबरवाल के और विनय मल्होत्रा की फ़ोटोज़ भी छपी थी। विक्की की फ़ोटोज़ से ही उसके इंतहाई खूबसूरत होने का अंदाज़ा आसानी से लगाया जा सकता था। उसके मासूम चेहरे पर आत्मविश्वास की झलक नज़र आ रही थी। उसकी बड़ी बड़ी मोहक आंखों में अपार प्रसन्नतापूर्वक चमक थी, मानो उसके जीवन के तमाम सुनहरे सपने एक साथ साकार होने वाले थे। फोटो के मुताबिक विनय मल्होत्रा भी हैंडसम था, लेकिन उसकी और विक्की की उम्र में आठ दस साल का फ़क्र फ़र्क साफ नज़र आ रहा था। स्त्री की निगाहें बार बार विक्की की फ़ोटो पर ही जम रही थी। कितनी खूबसूरत है! क्या इस उम्र में मैं इतनी ही जवान और खूबसूरत थी? क्या मुझ में भी इतना ही आत्मविश्वास था? <laughs> शादी। उसने गहरी सांस ली, फिर उसके चेहरे पर कड़वाहट भरे भाव पैदा हो गए। फोटोज़ से निगाहें हटाकर वो पहले भी कई बार पढ़ चुके समाचार को पुनः पढ़ने लगी। संक्षेप में समाचार के अनुसार विक्की सबरवाल और विनय मल्होत्रा का विवाह सात सौ सैंतीस बीच रोड विराटनगर में आगामी रविवार को होना था। समारोह किसी भी प्रकार की तड़क भड़क के बगैर बड़े ही सादा ढंग से संपन्न होगा। पाली हिल बम्बई में पली बड़ी विक्की सबरवाल एक हफ्ता पहले ही विराटनगर आ चुकी थी और होटल मेघदूत में ठहरी हुई थी। वो फिल्म इंडस्ट्री की मशहूर लेखिका कांता सबरवाल की सुपुत्री थी। कांता सबरवाल ने टेलीविज़न पर प्रसारित सत्य घटनाओं पर आधारित क्राइम रिपोर्टर नामक सीरियल की पटकथा भी लिखी थी। काफ़ी पॉपुलर हुई इस सीरियल ने कांता सबरवाल को टेलीविज़न के क्षेत्र में भी लोकप्रिय बना दिया था। अत्यधिक व्यस्तता के कारण वो अपनी बेटी के साथ बम्बई से विराटनगर नहीं आ सकी थी। वो कल प्लेन द्वारा पहुंचकर अपनी बेटी से आ मिलेगी।
विनय मल्होत्रा विराटनगर के प्रमुख उद्योगपति और समाज सेवी गोविंद नारायण मल्होत्रा का इकलौता बेटा था। वो लॉ ग्रेजुएट था। पढ़ाई के साथ साथ समाज सेवा और राजनीति में सक्रिय भाग लेता रहा था। संसद सदस्य दिगंबर नाथ की मृत्यु हो जाने के कारण खाली हुई सीट के लिए हाल ही में हुए मध्यावधि चुनाव में उसने सत्तारूढ़ दल के प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ा था और विजयी रहा था। समाचार के अंत में उन गणमान्य व्यक्तियों के नाम थे जिन्होंने विवाह समारोह में भाग लेना था। उसने अखबार एक तरफ रख दिया और गिलास से हल्का सा घूंट लेकर एक सिगरेट सुलगा लिया। कांता सबरवाल, पाली हिल, बम्बई। वो मुंह बनाती हुई बड़बड़ाई। फिल्म इंडस्ट्री की मशहूर लेखिका और टेलीविज़न के क्षेत्र में भी नाम कमाने वाली। अखबार में छपा विवरण काफ़ी हद तक सही था, उसने सोचा। संभवतः प्रेस को ये जानकारी विक्की ने दी थी और अखबार ने इसे थोड़ा बढ़ा चढ़ाकर छाप दिया गया था। उसने गहरा कश लेकर ढेर सारा धुआं छोड़ा, फिर अपनी रिस्ट वॉच पर दृष्टिपात किया। छः बजकर बावन मिनट हुए थे। विस्की का घूंट लेने के लिए उसने गिलास की ओर हाथ बढ़ाया ही था कि प्रवेश द्वार पर हौले से दस्तक दिए जाने की आवाज़ सुनाई दी। सिगरेट ऐश ट्रे में रख कर वो फ़ौरन खड़ी हो गई। उसका चेहरा खुशी से चमकने लगा था। स्वागत भरी मुस्कान लिए वो तेज़ी से लपक कर आगे बढ़ी और दरवाज़ा खोल दिया। लेकिन बाहर खड़े आदमी पर निगाह पड़ते ही उसकी मुस्कुराहट गायब हो गई थी। एक पल के लिए उसे लगा मानो समस्त शरीर को लकवा मार गया था। फिर वो डोर नॉब थामे असहाय सी यूं पीछे हटी मानो उसकी टांगों में शरीर का भार संभालने की ताकत नहीं रह गई थी। उसकी संकुचित आंखों में घोर अविश्वास और नफरत के मिले जुले भाव पैदा हो गए थे। नहीं, ये नहीं हो सकता, नहीं, वो बड़े ही कठिन स्वर में बोली। उसने अपनी आंखें बंद कर ली। मानो उसे यकीन था कि जो कुछ वो देख रही थी वो हकीकत नहीं सपना था और आंखें खोलते ही टूट जाएगा। लेकिन जब उसने दोबारा आंखें खोली तब भी आगंतुक वही मौजूद था और इस दफ़ा उसके मुंह से बोल तक नहीं फूटा। आगंतुक अधिकारपूर्वक भीतर दाखिल हुआ। उसके पतले होठों पर कुटिलतापूर्ण मुस्कुराहट थी और दोनों हाथ पैंट की जेबों में ठुसे हुए थे। हेलो स्वीटहार्ट, वो तनिक भारी स्वर में बोला, लगता है तुम्हें मेरे आने की उम्मीद नहीं थी, क्यों? स्त्री अभी तक डोर नॉब को कस कर थामे खड़ी थी। वो उसके सामने से तनिक पीछे हट गई। उसकी आंखें आश्चर्य से फैली हुई थी।
मेरा ख्याल था तुम मर चुके हो। आगंतुक की मुस्कुराहट गहरी हो गई। तुम्हारा मतलब है तुम्हें उम्मीद थी कि मैं मर चुका हूँ? स्त्री ने जवाब नहीं दिया। अच्छी तरह देखकर तसल्ली कर लो, मेरी लाश नहीं आई है, मैं खुद ही तुम्हारे सामने मौजूद हूँ। कहकर आगंतुक ने अपनी छोटी छोटी गोल आंखों से विलासपूर्ण स्वीट का निरीक्षण किया। हम्म, बढ़िया जगह डेरा डाल रखा है। इतनी महंगी जगह रहने का मतलब है कि तुम्हारे पास पैसा है, लेकिन तुम्हारे पास तो काफ़ी मोटा पैसा होना चाहिए, है ना? तुम चाहते क्या हो? स्त्री ने कठिन स्वर में पूछा। तो, तो तुम्हें पता कैसे चला कि मैं यहाँ हूँ? हम्म, तुम अच्छी तरह जानती हो मैं क्या चाहता हूँ। मुझे पैसा चाहिए बीबी। आगंतुक ने जेब से दायां हाथ निकालकर उसके सामने फैला दिया और फिर धीरे धीरे अपनी मजबूत उंगलियां मोड़कर हाथ की मुट्ठी की शक्ल में भींच लिया। जहाँ तक तुम्हारा पता लगाने का सवाल है, वो तो कोई मुश्किल काम नहीं था। जानकारी हासिल करने के मेरे अपने सोर्सेज हैं। और अचानक उसका स्वर कठोर हो गया। दरवाज़ा बंद कर दो, मुझे तुमसे बातें करनी है और मैं नहीं चाहता कि हमारी बातें किसी तीसरे के कानों में पड़े। उसने पुनः कमरे में निगाहें दौड़ाई। हम्म, विस्की की बोतल, रेडियो और तुम, यानी सुरा, सुंदरी और संगीत और ये शानदार स्वीट, कुल मिलाकर सारी जन्नत मौजूद है। खैर, मैं संगीत और सुरा से शुरुआत करता हूँ। वो दरवाजे के पास से हटा और रेडियो का वॉल्यूम बढ़ाने के बाद मेज़ की ओर बढ़ गया। स्त्री ने धीरे धीरे दरवाज़ा बंद किया। अपना होठ काटती हुई वो स्वयं को संयत करने का भरसक प्रयास कर रही थी। आगंतुक ने विस्की की बोतल उठाकर पहले से ही करीब चौथाई भरे गिलास को लगभग पूरा भर लिया। स्त्री के चेहरे पर भय और नफरत के मिले जुले भाव थे। वो खामोश खड़ी उसे देखती रही। आगंतुक ने गिलास से तगड़ा घूंट लेकर संतुष्टिपूर्वक सर हिलाया। बढ़िया विस्की है, वह बोला और मेज से तनिक अलग हटकर कूलों पर हाथ रख लिए। मेरे पास पैसा नहीं है, स्त्री ने धीमी आवाज़ से कहा। इस वक्त दो ढाई हज़ार रुपये से ज़्यादा नकद रकम मेरे पास नहीं है। आगंतुक कुटिलतापूर्वक मुस्कुराया। इस बात की उम्मीद तो मुझे भी नहीं थी कि तुम लाखों की रकम साथ बांधे फिरोगी, मगर इतना ज़रूर जानता हूँ रकम ऐसी जगह होगी जहाँ तुम आसानी से पहुँच सकती हो।
वैसे मुझे भी कोई ख़ास जल्दी नहीं है, दोनों साथ चलेंगे तो मुझे रकम दे देना। फिर अगर तुम चाहोगी तो मैं तुम्हारे पास ही रहूँगा, वरना हमेशा के लिए तुमसे दूर चला जाऊँगा। उसने गिलास उठाकर पुनः तगड़ा घूट लिया, फिर कमरे में चारों ओर निगाहें दौड़ाने के बाद बोला, फ़िलहाल हमें इस एकांत का फ़ायदा उठाना चाहिए। यहाँ सिर्फ हम दोनों हैं, आओ थोड़ा सा मौजा मेला करते हैं। दरवाज़ा खोलते ही सर्वथा अप्रत्याशित रूप से आगंतुक को सामने पाकर स्त्री पर आश्चर्य और भय की जो मिली जुली प्रतिक्रिया हुई थी, वो अब धीरे धीरे ख़त्म होना शुरू हो गई थी। धीरे धीरे वो स्वयं को संयत करने में सफल होती जा रही थी। उसका दिमाग पुनः सामान्य ढंग से सक्रिय होने लगा था। वो सोच रही थी कि कुछ ना कुछ ज़रूर करना पड़ेगा। आगंतुक को जल्दी से जल्दी यहाँ से चलता करना पड़ेगा। किसी भी क्षण फ़ोन की घंटी बज सकती थी या फिर दरवाजे पर पुनः दस्तक दी जा सकती थी। मेरे पास जो भी है वो सब मैं अभी दे देती हूँ, वो जल्दी से बोली, लेकिन उसे लेकर तुम्हें यहाँ से चले जाना होगा, सिर्फ आज रात के लिए। कल आ जाना, तब हम इस बारे में खुलासा तौर पर बातें करेंगे और कोई ना कोई तरीका निकाल ही लेंगे। मैं तरीका तो निकल ही जाएगा, उसकी फ़िक्र तुम मत करो। इस दफ़ा कोई गड़बड़ मैं होने नहीं दूंगा, आखिर लाखों का मामला है। स्त्री ने सहमति पूर्वक सर हिलाया। हाँ, ठीक कहते हो तुम। मैं हमेशा ठीक ही कहा करता हूँ। हाँ, लेकिन अचानक यहाँ पहुंचकर तुमने मुझे बेहद हैरान कर दिया है। मैं तो समझ बैठी थी कि तुम मर चुके हो और इसके लिए तुम मुझे दोष नहीं दे सकते, क्योंकि अखबारों में छपी कहानियों के आधार पर इसके अलावा और कोई नतीजा निकाला ही नहीं जा सकता। आगंतुक हंसा। तुम्हारा मतलब है तुम्हें मेरी मौत पर यकीन आ गया था, इसलिए तुम गायब हो गई थी? स्त्री ने सर हिलाकर हामी भर ली। हाँ। झूठ मत बोलो बेबी, तुम अच्छी तरह जानती हो आसानी से मर जाने वाला जीव मैं नहीं हूँ, और तुम्हारे गायब हो जाने की वजह वो नहीं थी जो तुम बता रही हो। तो फिर और क्या वजह थी? स्त्री ने स्वयं को सामान्य बनाए रखते हुए शांत स्वर में पूछा। नफरत, तुम मुझसे नफरत करती हो, आगंतुक ने सपाट स्वर में कहा। फिर बोला, लेकिन अब इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ सिर्फ हम दोनों हैं, शराब की मस्ती और म्यूज़िक का लुत्फ उठाते हुए अब फ़िलहाल खूब ऐश कर सकते हैं। मैं तुम्हें जन्नत की ऐसी सैर कराऊंगा कि ज़िंदगी भर याद रखोगी। सुन रही हो ना? स्त्री ने जवाब नहीं दिया। पलकट में सामान्य नजर आती मन ही मन वो किसी निश्चय पर पहुंचने का प्रयत्न कर रही थी।
आगंतुक ने गिलास खाली करके हाथ के पृष्ठभाग से अपना मुंह पूछा। उसकी लाल आंखों में वासना छलकने लगी थी। उसने गर्दन घुमाकर स्त्री की दिशा में देखा। वो धीरे धीरे उसके पास से गुजरकर बेडरूम के बंद दरवाजे की ओर जा रही थी। तुम अपने लिए ड्रिंक बनाओ, मैं मैं इस गाउन की जगह कुछ और पहन कर आती हूँ, वो फंसी सी आवाज़ में बोली। आगंतुक ने चटकारा सा लिया। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट पुत गई थी। मुझे तुम्हारे लिबास से नहीं, तुमसे मतलब है बीबी। फिर भी अगर तुम चेंज करना चाहती हो तो शौक से कर लो। मैं एक ड्रिंक ले लेता हूँ और तुम फटाफट चेंज करके आ जाओ। स्त्री ने हिचकिचाते हुए दरवाज़ा खोला। तनिक गर्दन घुमाकर पीछे की ओर देखा, मानो आश्वस्त हो जाना चाहती थी कि आगंतुक वाकई ड्रिंक ही लेना चाहता था। इसके अलावा और कोई इरादा उसके मन में नहीं था। आगंतुक को बोतल से गिलास में विस्की डालता देखकर वो अंदर सरक गई। उसने जानबूझकर बेडरूम का दरवाज़ा थोड़ा खुला ही रहने दिया, क्योंकि आगंतुक को किसी प्रकार का शक करने का ज़रा सा भी मौका वो देना नहीं चाहती थी। स्त्री का इकलौता मकसद लगेज स्टैंड पर रखे अपने सूटकेस तक पहुंचना था। दरवाजे को अध खुला छोड़कर कारपेट बिछे फर्श पर तेजी से चलती हुई वो आगे बढ़ी। सूटकेस खुला रखा था। उसमें मौजूद चीज़ों को जल्दी जल्दी उलट पुलट करती हुई वो याद करने की कोशिश करने लगी। उसका हर एक पल बदहवासी के दौर से गुजर रहा था। जिस वस्तु की उसे तलाश थी, उसके हाथ को स्पर्श होते ही उसे तनिक राहत महसूस हुई और तभी उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का आभास भी हुआ। वो फौरन पलट गई। उसके हाथ में पच्चीस कैलिबर की छोटी सी रिवॉल्वर थी, जिसे उसने मजबूती से थाम रखा था। चुपचाप बेडरूम में आ पहुंचा आगंतुक तुरंत स्थिति को भाप गया और रिवॉल्वर की उसके और रिवॉल्वर को उसके हाथों में देखते हुए उसके झब जबड़े भिज गए। सुर्ख आंखों से गुस्से की चिंगारियां से निकल रही थी। दोनों हाथों को सामने फैलाए वो भेड़िए की भांति गुर्राता हुआ आगे झपटा। आशा के विपरीत पीछे हटने के बजाय स्त्री आगे आई और रिवॉल्वर की नाल आगंतुक की छाती से सटाकर ट्रिगर खींचना शुरू कर दिया। वो तब तक बार बार ट्रिगर खींचती रही जब तक कि रिवॉल्वर के चैम्बर में तमाम गोलियां खत्म नहीं हो गई थी। आगंतुक के चेहरे पर पहले हैरानगी भरे भाव पैदा हुए थे, फिर उसके चेहरा पीड़ा से विकृत हो गया था। उसने अपने हाथों को छाती तक लाने की कोशिश करनी चाहिए, मगर उससे पहले ही उसके घुटने मुड़ने लगे थे और फिर धीरे धीरे ढहकर उसका जिस्म कारपेट पर फैल गया। वो मर चुका था।
पच्चीस कैलिबर की हल्की रिवॉल्वर की नाल कपड़ों और जिस्म में कड़ी होने की वजह से फायर की आवाज़ ज़ोर से नहीं गूंजी थी। बेडरूम की मजबूती से बंद खिड़कियों, उन पर लटकते भारी पर्दों, कूलर चलने की आवाज़ और रेडियो से उभरते पॉप म्यूज़िक के शोर ने मिलकर फायर की आवाज़ को स्वेट से बाहर जाने से रोक दिया था। आदमी के नीचे गिरते ही स्त्री पीछे हट गई थी। उसके चेहरे की मांसपेशियां तंग गई थी, साँसें अव्यवस्थित थी और आंखें नफरत से सुलग रही थी। वो देर तक खड़ी लाश को घूरती रही। फिर उसने रिवॉल्वर पर निगाह डाली, जिसे वो अभी तक मजबूती से हाथों में थामे खड़ी थी। धीरे से उसने रिवॉल्वर भी नीचे गिरा दी। अभी तक स्तब्ध सी खड़ी स्त्री पुनः लाश को ताकने लगी। वो ना तो भयभीत थी और ना ही अपने किए पर उसे किसी प्रकार का अफसोस था। धीरे धीरे वो सामान्य होने लगी। साथ ही अब उसे यूं राहत महसूस होने लगी मानो कोई भाड़ा मानो कोई बड़ा भारी बोझ उसके सर से उतर गया था। हर पल कुदरती रहने वाली किसी फिक्र से पूरी तरह से वो निजात पा गई थी। उसकी सुरक्षा और भविष्य के लिए अब वो कभी खतरा नहीं बन सकेगा। ये बेफिक्री भरा एहसास उसे बड़ी भारी राहत पहुंचाता महसूस हो रहा था। उसने गहरी सांस ली और लाश की ओर देखे बगैर भा, भारी कदमों से उसकी बगल से गुजरती हुई बेडरूम से बाहर आ पहुंची। दरवाज़ा मजबूती से बंद करके वो भारी कमरे में मेज़ के पास पहुंची। बोतल से खाली गिलास में विस्की डालते समय उसे अपना हाथ तनिक कांपता हुआ सा महसूस हुआ। लगभग आधा गिलास भरने के बाद उसने बोतल नीचे रख दी और गिलास उठाकर घूट लिया। नीट विस्की गले से पेट तक आंख की लकीर से खींचती चली गई और रोकने की कोशिश करने के बावजूद उसे खांसी आ गई। उसने तुरंत गिलास वापस मेज पर रख दिया और शेष विस्की में बर्फ़ और सोडा मिलाकर वह सोफे पर बैठ गई और गिलास उठाकर धीरे धीरे सिप करने लगी। कुछ देर बाद उसने एक सिगरेट सुलगा ली। उसका दिमाग पुनः सक्रिय हो गया था। उसने स्वयं को सही ढंग से सोचती पाया। वो समझ चुकी थी कि अचानक पैदा हो गए हालात ने उसे बड़ी ही पेचीदा और ख़तरनाक बखेड़े में फंसा दिया था। बेडरूम में बंद दरवाजे के पीछे एक आदमी की लाश पड़ी थी। ये असलियत थी। इससे ना तो बचा जा सकता था और ना ही किसी भी तरह इसे बदला जा सकता था। साथ ही इस हकीकत को भी नहीं झुठलाया जा सकता था कि उस आदमी की हत्या उसने ही की थी।
उसके होटल स्वीट से जब ये लाश बरामद होगी तो इसका सीधा सा मतलब होगा, सर्वनाश। ये ठीक था कि लाश को इसी तरह पड़ी छोड़कर वो यहाँ से भाग सकती थी और इस तरह थोड़ा वक्त भी उसे हासिल हो सकता था, लेकिन ऐसा करना बेकार था। इस तरह कोई फ़ायदा उसे नहीं होगा। आखिरकार कानून के लंबे हाथ उसे दबोच ही लेंगे। वो फंस चुकी थी। लाश का पता लगते ही पुलिस आ पहुंचेगी, छानबीन शुरू हो जाएगी। सबसे पहले इस होटल स्वीट में ठहरे कस्टमर को तलब किया जाएगा और ये पता लगते ही कि वो फरार हो गई थी, पुलिस बड़ी सरगर्मी के साथ उसकी तलाश में जुट जाएगी। दूसरी ओर इस बीच लाश की शिनाख्त भी हो चुकी होगी। नहीं नहीं, इस तरह फरार होना निहायत बेवकूफ़ी के साथ साथ बेहद खतरनाक भी साबित होगा। लेकिन इस प्रकार यहाँ बैठे रहना भी तो कम खतरनाक नहीं था। इस बखेड़े से निकलने का कोई और ही तरीका सोचना पड़ेगा। इस मामले में सिर्फ एक ही बात तसल्ली वाली थी। वो यकीनी तौर पर कह सकती थी कि फायर की आवाज़ स्वीट से बाहर नहीं गई थी और अगर गई भी थी तो किसी ने उस और ध्यान नहीं दिया था। उसने सिगरेट का गहरा कश लेकर ढेर सारा धुआं छोड़ा। इस मुसीबत से छुटकारा पाने का सबसे आसान तरीका था कि लाश से जान छुड़ा ली जाए। उसने सोचा, ये लाश कहीं और पड़ी मिले, होटल के इस रूम स्वीट के अलावा किसी भी दूसरी जगह, ताकि लाश के साथ उसका कोई रिश्ता न जोड़ा जा सके। ऐसा कैसे किया जा सकता था? उसने सोचने की कोशिश की, मगर किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी। सहसा उसने महसूस किया कि उस पर डर और व्याकुलता हावी होने लगी थी। उसने अपनी गर्दन को यूं झटका दिया मानो उन्हें स्वयं से परे झटक देना चाहती थी। वो जानती थी कि मौजूदा हालात में उसका सामान्य एवं शांत बने रहना निहायत जरूरी था, क्योंकि घबराहट और जल्दबाजी में कदम गलत उठ सकता था और ये बहुत ही मामूली बात थी। और फिर उस मामूली बात ने उसका मुकम्मल तौर पर पुलंदा बांध देना था। उसने सिगरेट ऐश ट्रे में कुचल कर गिलास से एक घूंट लिया। उसे लगा कि उसके विचार आपस में गड़बड़ होने लगे थे। उसने सिले सिलेवार सोचना आरंभ किया। मृतक ने कैसे पता लगाया कि वो विराटनगर में थी? क्या मृतक के अलावा किसी और को भी इस बात की जानकारी थी कि वो होटल में उससे मिलने आया था, या उसने खुद ही उसके होटल में ठहरे रहने का किसी तरह से पता लगा लिया था और उससे मिलने चला आया था? क्या उसके पास ऐसी कोई चीज़ मौजूद है जिससे उसकी लाश की सही शिनाख्त की जा सके?
दूसरे शब्दों में, अगर वो ऐसा कोई तरीका निकालने में कामयाब हो जाए कि लाश को यहाँ से हटा दिया जाए और वो कहीं और पड़ी पाई जाए, तो भी इस बात की कितनी संभावना थी कि लाश का उसके होटल स्वीट से रिश्ता नहीं जोड़ा जा सकेगा। इन सभी सवालों के जवाब उसके पास तो नहीं थे, लेकिन उसे उम्मीद थी कि उनमें से कुछ एक के जवाब बेडरूम में पड़ी लाश से शायद मिल सकते थे। उसने गिलास खाली करके मेज़ पर रखा और उठकर खड़ी हो गई। बेडरूम के सामने पहुंचकर उसने दरवाज़ा खोला और वहीं खड़े रहकर मृत पड़े आदमी को देखने लगी। वो दाईं करवट के बल ठीक उसी तरह एक टांग मोड़े और दूसरी को सीधे फैलाए पड़ा था, जैसे कि 25 कैलिबर की गोलियां लगने के बाद गिरा था। उसकी पीठ दरवाजे की ओर थी। वहाँ लाश के आसपास खून नज़र नहीं आ रहा था। वो भीतर दाखिल हुई, घूम कर उसके सामने पहुंची और नीचे बैठ गई। लाश की छाती पर बाईं और दिल के ऊपर शर्ट में एक सुराख झांक रहा था, जिसके आसपास खून का बड़ा सा दाग मौजूद था। जाहिर था तमाम गोलियां उसके ठीक दिल में लगी थी और तत्काल मृत्यु हो जाने के कारण खून नहीं बह सका था और गोलियों का सीधा दिल में लगना महज इत्तेफाक था, क्योंकि उसे शूट करते वक्त ऐसा करने लायक पर्याप्त समय उसके पास नहीं था। उसने तलाशी लेनी शुरू कर दी। शर्ट की जेब खाली थी। पैंट की बाईं साइड पॉकेट में एक चाकोर कागज़ निकला। उस पर होटल का नाम छपा होने के अलावा एक वाहन का नंबर लिखा हुआ था। वो मेघदूत होटल के पार्किंग लॉट में वाहन, जो कि अनुमानतः कार होनी चाहिए थी, पार्क करने के एवज में मिली पार्किंग टिकट था। उस पर उसी रोज़ की तारीख तो डली हुई थी, लेकिन वाहन पार्क किए जाने का समय नहीं लिखा था। इसलिए कह पाना मुश्किल था कि मृत पड़ा आदमी उसी वक्त होटल पहुंचा था जब वो स्वेट में आया था या फिर पहले से ही वहाँ मौजूद रहा था। पार्किंग टिकट वापस उसी जेब में रखकर सभी बाकी जेबों की तलाशी भी ली। इसके लिए उसे लाश को उलटना पड़ा। पैंट की दाई जेब में सिर्फ एक रुमाल था। टिकट पॉकेट में एक सौ तिरपन रुपये थे और हिप पॉकेट खाली थी। स्त्री ने तमाम चीज़ें वापस उसी तरह जेबों में रख दी। उसके चेहरे पर गहरे सोचपूर्ण भाव पैदा हो गए थे। पार्किंग टिकट से जाहिर था कि मृत आदमी किसी कार द्वारा होटल पहुंचा था, लेकिन कार की चाबियां उसकी जेब में न पाई जाने से स्त्री को उलझन में डाल दिया गया था। क्या वो जानबूझकर या अनजाने में चाबियां कार में ही छोड़ आया था, या फिर उसके साथ उसका कोई दोस्त भी आया था और वो इस वक्त होटल के बाहर लॉबी में रहकर उसके वापस लौटने का इंतज़ार कर रहा था? अगर ऐसा था तो क्या वो ये सोचने पर मजबूर नहीं हो गया था कि आखिर ऊपर गया उसका दोस्त अब तक वापस क्यों नहीं लौटा, क्यों उसने इतनी देर लगा दी?
ये तमाम सवाल ऐसे थे जिनका सही जवाब स्त्री के लिए दे पाना नामुमकिन था। हालांकि किसी दोस्त के साथ होने की संभावना से इनकार तो नहीं किया जा सकता था, मगर जिस इरादे से मृत आदमी आया था उसे ध्यान में रखते हुए यही बात ज़्यादा ठीक लगती थी कि वो अकेला ही आया था। इस चक्कर में सर खपाने के बजाय अंत में स्त्री ने यही सोचकर खुद को तसल्ली दी कि अगर कोई दोस्त ऊपर आ ही गया तो हालात को देखते हुए उसे निमटने की कोशिश वो करेगी और इसके अलावा कोई चारा भी तो नहीं था। उसने पुनः लाश के बारे में सोचना शुरू कर दिया। तलाशी में ऐसी कोई चीज़ लाश के पास से नहीं मिली थी जिसके आधार पर लाश की जल्दी और सही शिनाख्त की जा सके। ये ठीक था कि उसकी पैंट और शर्ट पर उस दर्जी द्वारा लगाए गए लेबल मौजूद थे जिसने उन्हें सिला था। इसके अलावा उसके फिंगरप्रिंट से भी उसकी शिनाख्त की जा सकती थी, लेकिन पुलिस द्वारा इस तरह मृतक की शिनाख्त करने में आमतौर पर काफ़ी वक्त लग जाता था और मौजूदा हालात में उसे बस वक्त की ही तो ज़रूरत थी। उसे वक्त चाहिए था सोचने के लिए, योजना बनाने के लिए, और अगर किसी वजह से मृत आदमी की मृत्यु को उससे जोड़ा जाने लगा तो अपने बचाव की ठोस तैयारी करने के लिए। उसने लाश के पास पड़ी छोटी सी रिवॉल्वर पर निगाह डाली और उसे वहीं पड़ी रहना देना ही बेहतर समझा, क्योंकि उस रिवॉल्वर के साथ उसका किसी भी तरह का रिश्ता कायम नहीं किया जा सकता था। अचानक वो चौंकी। रिवॉल्वर पर उसकी उंगलियों के निशान थे। एहतियातन उन्हें मिटा देना भी ज़रूरी था, लेकिन इस काम को और आम तौर पर उपन्यासों में वर्णित रुमाल से रगड़ का अंजाम देना ठीक नहीं था, क्योंकि इससे पुलिस को साफ पता चल जाता था कि उंगलियों के निशान जानबूझकर मिटाए गए थे। उसने रिवॉल्वर उठाई और नंगे हाथों से उसके दस्ते, ट्रिगर, नाल वगैरह को अच्छी तरह रगड़ दिया। इस प्रकार रिवॉल्वर पर मौजूद उंगलियों के निशान इस ढंग से फैल गए कि प्रिंट्स उतारने पर वे सिर्फ धब्बे की भांति नजर आते, कोई सही पैटर्न उनका नहीं बन सकता था। रिवॉल्वर वापस लाश के पास डालने के बाद उसने अच्छी तरह देखकर तसल्ली कर ली कि उसके करने लायक कोई और काम वहाँ बाकी नहीं रह गया था। वो उठकर खड़ी हो गई। बेडरूम से निकलकर दरवाज़ा पुनः बंद किया और बाहरी कमरे में सोफे पर आ बैठी। उसने एक लाइट ड्रिंक बनाया और सिप करके सोचने लगी। उसे मदद की ज़रूरत थी। इस वक्त सबसे पहला ज़रूरी काम था बेडरूम में पड़ी लाश को जितना जल्दी हो सके कहीं दूर पहुंचा दिया जाए। लेकिन ये काम कैसे किया जाए? विराटनगर उसके लिए पूर्णतया अपरिचित शहर था। यहाँ एक भी ऐसे व्यक्ति को वो नहीं जानती थी जिसे मदद के लिए बुला सके।
धीरे धीरे ड्रिंक सिप करते हुए वो इस नई समस्या को सुलझाने की कोशिश करती रही। अलग अलग प्रकार के विचार उसके दिमाग में आते रहे, लेकिन कोई ऐसी ठोस बात उसे नहीं सूझ सकी जिसके आधार पर कामयाबी की गारंटी की जा सके। उसने ड्रिंक ख़त्म करके सिगरेट सुलगा ली। सोचना बराबर जारी था। अचानक उसके दिमाग में बिजली की भांति एक विचार आया और उसने अपने सोचने की तमाम शक्ति उस पर केंद्रित कर दी। जितना ज़्यादा उस बारे में सोचा, उतना ही वो आइडिया दमदार नज़र आता चला गया। इस अजनबी शहर में अपनी अलग किस्म की एक शख्सियत थी, प्रेस रिपोर्टर अजय कुमार। अजय से वो व्यक्तिगत रूप से परिचित नहीं थी, लेकिन उसके बारे में बहुत कुछ ज़रूर जानती थी। थंडर के सभी नियमित पाठक उसके नाम से बखूबी वाकिफ़ थे। उसके कारनामे अक्सर उस अखबार में छपते रहते थे। उपन्यासों की शक्ल में भी उसके दर्जन भर से ज़्यादा कारनामे छप चुके थे। पिछले दिनों उसके कारनामों पर आधारित क्राइम रिपोर्टर नामक एक सीरियल भी टेलीविज़न पर दिखाया गया था और काफ़ी पसंद किए गए उस सीरियल में हीरो का रोल हालांकि खुद अजय कुमार ने निभाया था, मगर हीरो का नाम भी अजय कुमार होने की वजह से प्रेस रिपोर्टर अजय का नाम भी काफ़ी चर्चित रहा था। हौसलामंद और अनोखी सूझबूझ का मालिक अजय आदतन खुराफाती था। कोई गैर कानूनी धंधा तो वो नहीं करता था, लेकिन कानून की खास परवाह भी उसे नहीं थी और मुसीबत ज़दा औरतों की मदद करना उसकी खूबियों में शामिल था। उसे यकीन था कि अजय ही उसे इस बखेड़े से निकाल सकता था। लेकिन अजय ऐसा करेगा क्यों? उस अजनबी औरत के लिए वो अपनी गर्दन क्यों फंसाएगा? और अजय की मदद कैसे हासिल की जाए? उसे किस तरह मदद के लिए तैयार किया जाए? अजय के बारे में अपनी जानकारी के कारण इससे भी नावाकिफ वो नहीं थी कि हर बात की तह तक पहुंचना अजय की आदत थी। असलियत जाने बिना उस आदमी को चैन नहीं आता था। और असलियत? वो गहरी सांस लेकर रह गई। उसने सोचा अजय को मदद के लिए तैयार करने के लिए उसकी पूरी हमदर्दी हासिल करनी होगी। उसे इस कदर प्रभावित करना होगा कि वो इनकार कर ही ना सके। और ये सब वो इस ढंग से करना पड़ेगा कि उसे ज़रा भी शक उस पर ना हो पाए। क्या असलियत जाहिर किए बगैर वो ऐसा कर सकेगी? वो कुछ देर बैठी पहलू बदलती रही और फिर उठकर खड़ी हो गई और चहलकदमी करने लगी। उसकी आंखें सिकुड़ी हुई थीं। चेहरे पर गहन विचारपूर्ण ऐसे भाव थे मानो किसी निश्चय पर पहुंचने का भरसक प्रयत्न कर रही थी।
सहसा उसकी आंखों में उत्तेजनापूर्ण चमक उभरी। वो अजय को मदद के लिए रजामंद कर सकती थी। उसने मन ही मन कहा, बशर्ते कि उसे सही ढंग से अप्रोच किया जाए। सही ढंग से अप्रोच, वो मुस्कुराई। मुंबई की फिल्म इंडस्ट्री का वर्षों का अनुभव उसके पास था और इस वक्त, इस आड़े वक्त में वही उसके काम आएगा। उसका खोया हुआ आत्मविश्वास वापस लौटने लगा था। वो पुनः सोफे पर बैठ गई और बगल में खुले पड़े पिछले रोज़ के अखबार में छपी भावी दूल्हा दुल्हन की तस्वीरों को देखने लगी। संसद सदस्य विनय मल्होत्रा और विकी सब्रवाल। तस्वीर में विकी अपनी बड़ी बड़ी मोहक आंखों में भावी सुखमय जीवन के प्रेम से सरोबार सपने, सुनहरे सपने समेटे हुई थी। उस खूबसूरत और मासूम लड़की की तबाही की कल्पना मात्र से कौन ऐसा पत्थर दिल इंसान होगा जो सिहर नहीं उठेगा? और उसकी जानकारी के मुताबिक अजय क्योंकि पत्थर दिल आदमी नहीं था, इसलिए विकी को बचाने की हर मुमकिन कोशिश वो करेगा। उसने मन ही मन योजना बनाते हुए अपनी रिस्ट वॉच पर निगाह डाली। सात बजकर सत्रह मिनट हुए थे। हे भगवान, उसने सोचा, चंद मिनटों में ही कितना कुछ हो गया था। लेकिन वो ये सब सोचने का वक्त नहीं था। एक एक पल कीमती था। सबसे पहले उसे अपनी कहानी को सही ढंग से सिले सिलेवार तैयार करना होगा। सबसे पहला सवाल था, मृतक को कैसे पता चला कि वो विराटनगर में थी? उसने अखबार उठाया और विवाह संबंधी सारे समाचार को एक बार फिर इतने ध्यान से पढ़ा कि हर एक लफ्ज़ उसे याद हो गया। इससे बात बन जाएगी, लेकिन अजय को यकीन कैसे दिलाएगी? फिर इसका तरीका भी उसे सूझ गया। उसने अखबार से तस्वीरों समेत वो सारा हिस्सा फाड़ दिया जिसमें विवाह संबंधी समाचार छपा था। अखबार फाड़ते समय उसने ऐसी कोशिश बिल्कुल नहीं की थी कि वो सही ढंग से सफाई के साथ ही फटे, मगर इस बात का पूरा ध्यान रखा कि समाचार का एक भी शब्द अखबार के शेष पेज में नहीं छूटने पाए। अखबार के समाचार वाले हिस्से को उसने गेंद की शक्ल देकर हाथ से दबा दिया, फिर उसे खोलकर सीधा किया और दो तहों में मोड़ लिया। अखबार के उस टुकड़े में जो सुकड़न पहले पड़ गई थी उन्हें हाथों से अच्छी तरह दबा दिया। उसने पुनः उसे खोला और बारीकी से मुआयना करके संतुष्टिपूर्वक सर हिला दिया। अखबार के उस टुकड़े की हालत ठीक वैसी ही हो गई थी जैसा कि वो चाहती थी। अखबार क्योंकि पिछले रोज़ का ही था, इसलिए ज़्यादा पुराना तो वो नहीं लगता था, लेकिन उसकी हालत से जाहिर होता था कि उसे कई बार पढ़ा गया था। उसने कागज़ को चार तहों में मोड़ा। वो उठकर बेडरूम में लाश के पास पहुंची और नीचे झुककर कागज़ पैंट की दाईं जेब में रखा और वापस बाहर कमरे में जा बैठी।
उसने शेष अखबार को टॉयलेट में ले जाकर छोटे छोटे टुकड़ों में फाड़ा और कमोड में डालकर फ्लश कर दिया। फिर बाहरी कमरे में आकर वो सोफे पर बैठने की बजाय कोने में रखे डेस्क के पीछे पड़ी कुर्सी पर जा बैठी। डेस्क पर होटल की ओर से उपलब्ध राइटिंग पैड और एक बॉल पेन मौजूद था। उसने बॉल पेन उठा लिया। कुछ देर हिचकिचाई सी बैठी रही, फिर गहरी सांस लेकर पैड अपनी ओर खींचा और उसमें लिखना शुरू कर दिया। वो इतनी जल्दी जल्दी लिख रही थी कि शब्दों के सही उच्चारण और व्याकरण की ओर कोई ध्यान उसका नहीं था। उसने लिखा, डियर मम्मी, समझ में नहीं आता आपको कैसे बताऊँ, मेरा दिमाग ठिकाने नहीं है। दहशत के मारे मेरी जान निकली जा रही है। मेरे हाथों एक आदमी का खून हो गया है। एक एक करके पूरे चार पेज लिखने के बाद उसने आखिर में लिखा, आपकी बेटी विकी। चार पेज ध्यान से पढ़ने के बाद उसने यूं सर हिलाया मानो जो कुछ लिखा था उससे वो पूरी तरह संतुष्ट थी। चार पेजों को एक साथ हाथ में लेकर उसने गेंद की शक्ल में मोड़ा और अपनी मुट्ठी में जोर से दबाने के बाद उन्हें डेस्क पर ही डाल दिया। वो कुछ देर बैठी सोचती रही और फिर उठकर बेडरूम में पहुंची। गाउन उतार कर अपने वही कपड़े पहन लिए जिन्हें पहनकर वह उसी रोज़ होटल में पहुंची थी। बेडरूम का दरवाज़ा बंद करके अपना हैंडबैग उठाया और स्वीट से बाहर आ गई। प्रवेश द्वार लॉक करके सुनसान गलियारे में कस्टमर्स द्वारा प्रयोग किए जाने वाली एक लिफ्ट की ओर बढ़ गई। वो लिफ्ट द्वारा नीचे लॉबी में पहुंची। वहाँ खासी चहल पहल थी। वो निकटतम पब्लिक टेलीफोन बूथ में जा घुसी। वो जानबूझकर एहतियात बरत रही थी, क्योंकि स्वेट से फ़ोन करने में होटल की टेलीफोन ऑपरेटर द्वारा फ़ोन वार्ता सुन लिए जाने का अंदेशा था। उसने टेलीफोन उपकरण के बगल में बने स्टैंड पर रखी डॉक्यू डायरेक्टरी में देखकर पता लगाने के बाद थंडर का नंबर डायल किया। संबंध स्थापित होने पर उसने रिपोर्टर अजय कुमार से बात करने की इच्छा प्रकट की। जवाब में बताया गया कि अजय ऑफिस में नहीं था, लेकिन वो निराश नहीं हुई। शाम हो चुकी होने की वजह से ऑफिस से ऐसा ही जवाब मिलने की उम्मीद उसे थी। उसने स्वयं को अजय के रिश्तेदार बताते हुए बेहद ज़रूरी काम होने की दुहाई दी और उसके घर का फ़ोन नंबर और पता बताने की प्रार्थना की। थोड़ी हिचकिचाहट के बाद दूसरी ओर से बता दिया गया। उसने धन्यवाद देकर संबंध विच्छेद किया और अजय का नंबर डायल करने लगी। अपने फ्लैट में सोफ़ा चेयर में धंसा अजय सिगरेट के गहरे गहरे कश ले रहा था। उसके चेहरे पर खींच मिश्रित बोरियत भरे भाव थे और उसकी निगाह बार बार सामने दीवार घड़ी पर जा टिकती थी। उस वक्त साढ़े सात बजने वाले थे, जबकि उसकी कली नीलम कपूर ने ठीक सात बजे आने का पक्का वादा किया था।
उन्होंने मशहूर रेस्तरां ब्लैक रोज़ में डिनर लेने के बाद गॉन विद the wind का नाइट शो देखने जाना था। वो उस पिक्चर का लास्ट शो था। नीलम कई रोज़ से ज़िद कर रही थी, लेकिन व्यस्तता के कारण अजय समय नहीं निकाल पाया था। और आज जब अजय ने टिकट्स का प्रबंध कर लिया तो खुद नीलम गायब हो गई थी। अजय सही पौने सात बजे तैयार हो गया था और अब तक चार बार नीलम का फ़ोन भी ट्राई कर चुका था, लेकिन हर बार सिर्फ फ़ोन की घंटी बजकर रह गई थी। दूसरी ओर से रिसीवर तक नहीं उठाया गया। इसका सीधा सा मतलब था या तो नीलम अपने घर में नहीं थी या फिर उसका फ़ोन ख़राब था। लेकिन दोनों में से कोई भी बात रही हो, फिर भी नीलम को अब तक तो पहुंच ही जाना चाहिए था, क्योंकि सात बजे यहाँ पहुंचने के लिए हर हालत में करीब साढ़े छः बजे वो घर से निकल पड़ी होगी और इस तरह उसे घर से चले लगभग एक घंटा हो चुका था। सहसा टेलीफोन की घंटी की आवाज़ ने अजय का विचार प्रवाह छिन्न भिन्न कर दिया, लेकिन उसने पास ही रखे टेलीफोन उपकरण की ओर हाथ बढ़ाने का कोई उपक्रम नहीं किया। उसका अनुमान के अनुसार फ़ोन करने वाली नीलम ही थी और एकदम से रिसीवर उठाकर वो जाहिर नहीं करना चाहता था कि वो उसी के इंतज़ार में बैठा सूख रहा था। टेलीफोन की घंटे संक्षिप्त निश्चित अंतराल के बाद बराबर बजती रही। आराम से बैठा सिगरेट फूकता अजय मन ही मन सोचकर खुश हो रहा था कि उसके द्वारा रिसीवर न उठाए जाने के कारण नीलम भी ज़रूर परेशानी महसूस कर रही होगी। अंत में करीब एक मिनट बाद जब लगातार बजती घंटी की आवाज़ स्वयं उसे ही असह्य अनुभव होने लगी तो उसने रिसीवर उठा लिया। अजय स्पीकिंग, वो जानबूझकर रोबली आवाज़ में बोला। जवाब में पहले तो गहरी सांस लेने की आवाज़ सुनाई दी, फिर सहमा सा तनावपूर्ण अपरिचित नारी स्वर लाइन पर उभरा। भगवान का लाख लाख शुक्र है कि आप मिल गए, वरना मुझे तो डर था। अचानक दूसरी ओर से बोलने वाले खामोश हो गई। अजय को लगा फ़ोन करने वाली स्वयं को जबरन संयत करने का प्रयास कर रही थी ताकि जो कुछ वो कहना चाहती थी उसे शांति से कह सके। अजय ने उसे टोकना मुनासिब नहीं समझा। वो चुपचाप रिसीवर थामे बैठा रहा। आप आप मुझे तो नहीं जानते, लेकिन मेरा नाम ज़रूर सुना होगा। मेरा नाम कांता सब्बावाल है। आपके दोस्त मिस्टर ब्रजेश बरुआ मेरे भी बहुत अच्छे दोस्त हैं। ब्रजेश बरुआ अजय का अच्छा दोस्त होने के अलावा उसके कारनामों पर आधारित क्राइम रिपोर्टर, टीवी सीरियल का राइटर, प्रोड्यूसर और डायरेक्टर भी था। उसी सीरियल के संदर्भ में पटकथा लेखिका के तौर पर कांता सब्बावाल का नाम तो अजय ने भी बहुत बार सुना था, लेकिन सीरियल के संबंध में दो तीन बार बम्बई जाने के बावजूद संयोगवश उससे मुलाकात कभी नहीं हो पाई थी। हाँ, आप तो फिल्मी दुनिया की मशहूर हस्ती हैं मैडम।
मेरी बदकिस्मती है कि सिर्फ आपके नाम से ही वाकिफ़ हूँ, आपके दीदार करने का मौका नहीं मिल सका। खैर, मेरे लिए या ये कम खुशी की बात नहीं कि आप मेरे दोस्त ब्रजेश के भी दोस्त हैं। जी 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 हाँ, मैं उन्हें अच्छी तरह जानती हूँ। बम्बई में हम कई बार साथ काम कर चुके हैं। वो अक्सर आपकी तारीफ़ किया करते हैं। उन्होंने कई बार मुझसे कहा था कि अगर मैं कभी विराटनगर आऊँ और किसी मुसीबत में फंस जाऊँ तो आपसे अच्छा मददगार मुझे और कोई नहीं मिलेगा। और अब मैं विराटनगर में हूँ और बदकिस्मती से मैं एक बड़ी भारी मुसीबत में भी फंस गई हूँ। अंतिम शब्द बड़े ही कठिन स्वर में कहे गए थे और उसके बाद सिसकने की आवाज़ सुनाई देने लगी। देखिए, ब्रिजेश के फ्रेंड होने के नाते आप मेरी भी फ्रेंड हैं, अजय सहानुभूतिपूर्वक बोला। मैं आपकी हर मुमकिन मदद करूँगा। अपनी मुसीबत के बारे में बताइए। मुसीबत? ओह गॉड, समझ में नहीं आता कि कैसे बताऊं। वो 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 मेरे बेडरूम में एक आदमी मरा पड़ा है। अजय बुरी तरह चौंका। क्या? लेकिन वो वहाँ कैसे पहुँचा? मैं फ़ोन पर आपको कुछ नहीं बता सकती, बड़े ही व्याकुलपूर्ण स्वर में याचनापूर्वक कहा गया। आप फ़ौरन यहाँ आ जाइए प्लीज़, वरना या तो घबराहट की वजह से मेरा हार्ट फेल हो जाएगा या मैं पागल हो जाऊंगी। Please come at once. अच्छा, कहाँ आना है? होटल मेघदूत, स्वीट नंबर 810। मैं फ़ौरन आ रहा हूँ। अजय संबंध विच्छेद करके खड़ा हो गया। फ्लैट से निकलकर उसने प्रवेश द्वार लॉक किया और लिफ्ट की ओर दौड़ गया। वो नीचे पहुंचा। अचानक उसे नीलम की याद आ गई। नाइट शो देखने जाने के लिए अभी काफ़ी समय पड़ा था, इसलिए नीलम के यहाँ पहुंचने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता था। उसे नीलम को छकाने के विचार से फ्लैट की चाबी वॉचमैन केबिन में मौजूद चौकीदार को इस हिदायत के साथ सौंप दी कि उससे मिलने अगर नीलम कपूर नाम की लड़की आ जाए तो उसे चाबी देकर फ्लैट में इंतज़ार करने के लिए कह दिया जाए। पुराना चौकीदार रामलाल एक महीने के लिए अपने गांव गया हुआ था। अस्थायी रूप से रखा गया नया चौकीदार हालांकि था तो उसका रिश्तेदार ही, मगर उसे काम से ज़्यादा फिल्मी गाने सुनने का शौक़ था और हर वक्त ट्रांजिस्टर कान से लगाए रहता था। उस वक्त भी वो गाने ही सुन रहा था और उसने बड़े ही आज्ञाकारी ढंग से सर हिलाते हुए चाबी अपनी जेब में डाल ली। अजय तेज़ी से इमारत से बाहर आ गया। वो अपनी मोटरसाइकिल निकालने के लिए गैराज की ओर बढ़ा ही था कि गेट के सामने एक टैक्सी रुकती हुई दिखाई दी। मोटरसाइकिल निकालने का विचार त्याग कर वो तेज़ी से गेट की ओर बढ़ गया। टैक्सी खाली हो चुकी थी। होटल मेघदूत कहता हुआ अजय पिछली सीट पर बैठ गया। ड्राइवर ने मीटर डाउन करने के बाद टैक्सी दौड़ानी आरंभ कर दी। मुश्किल से पंद्रह मिनट बाद वो होटल मेघदूत के सम्मुख टैक्सी से जा उतरा और भाड़ा चुकाकर प्रवेश द्वार की ओर बढ़ गया।
होटल के समस्त भूगोल से भलीभांति परिचित अजय मन ही मन भगवान से दुआ कर रहा था कि असिस्टेंट मैनेजर अनिल गोस्वामी ना टकरा जाए। अनिल उसके बेहतरीन दोस्तों में से एक था। उसने जबरन उसे खींच कर अपने ऑफिस में ले जाना था और कॉफ़ी की चुस्कियों के दौरान गपशप करते हुए एक घंटे से पहले उसकी जान नहीं छोड़नी थी। इससे भी बड़ी बात थी कि अनिल ने उसके वहाँ आने की वजह तब तक पूछते रहना था जब तक कि उसे यकीन नहीं आ जाता कि अजय सच बोल रहा था, और जबकि अजय के पास इस सब के लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं था। वो सीधा कांता सबरवाल के पास पहुँचना चाहता था। वो लॉबी में दाखिल हुआ। बार रूम की ओर जाते हुए व्यक्तियों के बीच से गुजरता हुआ लिफ्ट में जा घुसा। ऊपरी खंडों में जाने वाले और भी कई लोग वहाँ मौजूद थे। लिफ्ट ऊपर जाने लगी। सातवें खंड तक उसके अलावा सभी लोग बाहर जा चुके थे। आठवें फ्लोर पर लिफ्ट से निकलने वाला वो अकेला आदमी था। कॉरिडोर में बिछे मोटे कारपेट पर चलता हुआ वो स्वीट नंबर 810 के सामने पहुंचा। दस्तक के जवाब में फ़ौरन दरवाज़ा खुला। दस्तक दर खोलने वाली स्त्री की उम्र चालीस के आसपास प्रतीत होती थी। ऊंचा कद, गोरा रंग, तनिक गोदाज लेकिन सुडौल शरीर। कुल मिलाकर वो स्त्री सुंदर एवं आकर्षक व्यक्तित्व की स्वामिनी थी, लेकिन उसके चेहरे पर दहशत और राहत के मिले जुले भाव थे। पतले सुर्ख होठों में हल्का सा कंपन था। बड़ी बड़ी चिंतित आंखों में हल्की सी नमी का आभास हो रहा था। ऐसा लगता था कि मानो स्वयं को संयत बनाए रखने का भरसक प्रयत्न करती हुई वो स्त्री अपने आंसुओं को बाहर छलकने देने की बजाय अंदर ही अंदर पीने की कोशिश कर रही थी। स्त्री की निगाहें उसके चेहरे पर जमी थी। अचानक उसने अजय के दोनों हाथ थाम लिए और उत्तेजित लेकिन फंसे से स्वर में बोली, अजय कुमार, आप अजय कुमार ही हैं ना? अजय ने धीरे से सर हिलाकर हामी भर दी। स्त्री के उसके हाथों पर पकड़ मजबूत हो गई और उसे अंदर खींच लिया, लेकिन उसकी निगाहें कुछ इस ढंग से बराबर अजय के चेहरे पर जमी रहीं मानो इस तरह उसे अदृश्य ताकत और गहरा सुकून हासिल हो रहे थे। ओह गॉड, आपने यहाँ आकर मुझ पर जो एहसान किया है मैं मैं बयान नहीं कर सकती। दरवाजे के तनिक भीतर खड़ा अजय गौर से कमरे का मुआयना कर रहा था। मेज़ पर रखी विस्की की बोतल, आइस बाउल, एक गिलास और एस्ट्रे में पड़े सिगरेट के टुकड़ों से होती हुई उसकी निगाह बेडरूम के बंद दरवाजे पर जा टिकी। ब्रिजेश बरुआ की दोस्त होने के नाते आप मेरी भी दोस्त हैं मिस सबरवाल, वो बोला, और दोस्तों की मदद करने में मैं कभी पीछे नहीं हटता। आपने फ़ोन पर किसी मृत आदमी के बारे में कुछ कहा था?
स्त्री सर से पाँव तक कांप गई। उसकी आंखें फैल गईं और गालों पर आंसू ढुलक पड़े। उसने अजय के हाथ छोड़कर धीरे से बेडरूम की ओर सर हिला दिया। आ, आप खुद ही देख लीजिए। अजय बेडरूम के सामने पहुंचा। उसने दरवाज़ा खोलकर अंदर देखा। चंद फुट के फासले पर एक आदमी पीठ के बल पड़ा था। उसकी शून्य में अटकी बेजान आंखें उसके मृत होने की स्पष्ट घोषणा कर रही थी। मृतक की छाती पर दिल के ऊपर कमीज़ में एक सुराख बना हुआ था, जिसके आसपास खून का एक बड़ा सा धब्बा फैला हुआ था। लाश के पास ही कारपेट पर 25 कैलिबर की एक छोटी रिवॉल्वर पड़ी थी। अजय लाश के पास पहुंचा। उसने नीचे झुककर हाथ के पृष्ठ भाग से मृतक की गर्दन को छुआ। लाश में गर्मी थी। अनुमानता उस आदमी को मरे हुए घंटे भर से ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था। अजय सीधा खड़ा हो गया और कमरे का निरीक्षण करने लगा। डबल बेड पर साफ सुथरा बिस्तर बिछा था। बाथरूम के दरवाजे के पास टॉयलेट की चीज़ें स्टैंड पर सलीके से रखी थी। डबल बेड के पायते वाले सिरे पर बने लगेज स्टैंड के बगल में सूटकेस उल्टा पड़ा था और कपड़ों समेत रोज़मर्रा के ज़रूरी इस्तेमाल की चीज़ें नीचे बिखरी हुई थी। अजय ने बेडरूम से निकलकर पुनः दरवाज़ा बंद कर दिया। बाहर इस बीच स्त्री सोफे के एक सिरे पर बैठ चुकी थी और अब आगे झुकी मेज़ पर रखी विस्की की करीब आधी भरी बोतल की ओर हाथ बढ़ा रही थी। उसके चेहरे पर बेचैनी और परेशानी के गहरे भाव स्पष्ट दृष्टिगोचर हो रहे थे। उसने सर उठाकर अजय की ओर देखा, मानो बेडरूम का निरीक्षण करने के बाद उस पर हुई प्रतिक्रिया जानना चाहती थी। ड्रिंक लोगे? लेकिन यहाँ एक ही गिलास है, वो थकी सी आवाज़ में बोली। मुझे अफसोस है, सही ढंग से आपकी खिदमत नहीं कर पा रही हूँ, मगर मैं मैं नहीं जानती थी कि ऐसे ख़तरनाक हालात से गुजरना पड़ेगा मुझे और आपको यूँ बुलाना पड़ेगा। अचानक उसकी आवाज़ भर आई और वो हाथों से अपना चेहरा छुपाकर सिसकने लगी। ऐसा लगता था कि मानो वो बड़ी मुश्किल से खुद पर काबू पाए हुए थी और अब और ज़्यादा काबू पाए रखना उसके वश में नहीं रह गया था। अजय ने जेब से पैकेट निकाल कर सिगरेट सुलगा ली और सोफे के दूसरे सिरे पर जा बैठा। उसने स्त्री को चुप कराने का कोई प्रयास नहीं किया। कुछ देर बाद स्त्री की सिसकियाँ रुक गई और उसने आंखें पोंछ कर व्याकुलतापूर्वक अजय को देखा। अंदर जिस आदमी की लाश पड़ी है, अजय ने पूछा, उसे आप जानती थी? कांता ने धीरे से सर हिला दिया। हाँ, कौन था वो? मेरा पति।
आपने उसकी हत्या क्यों की? अजय की खोजपूर्ण निगाहें उस पर जमी थी। कांता के चेहरे पर कसाव पैदा हो गया। मैंने हत्या नहीं की, वो जोरदार स्वर में प्रतिवाद करते हुए बोली। मैंने उसे इसी तरह पड़े पाया था। उसे यहाँ पाकर मैं हक्की बक्की रह गई थी। क्यों? सालों से मैंने उसकी सूरत भी नहीं देखी थी। मैं तो समझती थी कि वो मर चुका था। और अचानक उसकी रुलाई फूट पड़ी और वो पुनः सिसकने लगी। थोड़े समय के बाद वो सामान्य हुई। मैं तो समझ बैठी थी कि हमेशा के लिए किस्सा ख़त्म हो गया था। उसके लहजे में कड़वाहट का पुट था। दोबारा कभी उसकी मनहूस शक्ल देखनी नहीं पड़ेगी। लेकिन जब मैं यहाँ आई तो वो यहाँ पड़ा मिला, मरा हुआ, और उसने अपनी आंखें बंद कर ली। हे भगवान, ये सब क्या हो गया? मैं क्या करूँगी? अपने आप को संभालिए कांता जी, अजय भावहीन स्वर में बोला। आप यहाँ किस वक्त आई थी? करीब आधा घंटा पहले। मैं प्लेन द्वारा बम्बई से आई थी। फ़्लाइट लेट होने की वजह से सात बजे के बाद ही होटल पहुंची। सीधे ऊपर आ गई। उम्मीद थी कि स्वेट में मेरी बेटी इंतज़ार करती मिलेगी। वो हफ्ते भर से इसी स्वेट में रह रही थी, लेकिन दस्तक के जवाब में दरवाज़ा नहीं खुला। डोर नॉब घुमाने की कोशिश में मुझे पता चला कि दरवाज़ा लॉक्ड था। मैंने ये सोचकर कि मेरी बेटी को किसी ज़रूरी काम से नहीं जाना पड़ गया होगा, वो कहीं गई होगी, तो रिसेप्शन से डुप्लीकेट चाबी मंगवा कर ताला खुलवा लिया। वो सोफ़े के पीछे रखे बड़े से एयर बैग की ओर इशारा करने के बाद बोली, मैं अपना बैग रखकर हाथ मुंह धोने के लिए बाथरूम जाना चाहती थी, लेकिन बेडरूम में पहुंचते ही हरिहर की लाश देखकर मेरे होश उड़ गए। लाश के पास ही विक्की की रिवॉल्वर पड़ी थी। करीब तीन साल पहले बम्बई में एक रात हमारे घर में चोर घुस आया था। उस वक्त विक्की घर में अकेली थी। पड़ोसी के आ जाने के कारण चोर तो भाग गया, लेकिन इस घटना से विक्की बेहद डर गई थी। तब उसी की ज़िद पर यह रिवॉल्वर मैंने उसे खरीद कर दी थी। खैर, हरिहर की लाश देखकर विक्की को यहाँ ना पाकर मुझ पर जो गुजरी उससे तो मैं बयान नहीं कर सकती। मैं वापस इसी कमरे में आ गई। मेरे ख्याल से बेहतर होगा कि आप इसे पढ़ लें। फिर उसने ब्रेजियर से होटल के राइटिंग पैड के मुड़े तुड़े कागज़ निकाले और कांपती उंगलियों से उन्हें खोलकर सीधा करने लगी। ये मुझे डेस्क पर पड़े मिले थे। उसने कोने में रखे डेस्क की ओर इशारा किया। पहले मैंने सोचा इन्हें नष्ट कर दूं, फिर मुझे याद आया कि आप विराटनगर में ही रहते हैं, तो मैंने फ़ौरन फैसला कर लिया कि आपकी सलाह लिए बगैर मैं कुछ नहीं करूँगी। अब आप ही इन्हें पढ़ने के बाद बताइए मुझे क्या करना चाहिए। मैं अपने आप को पूरी तरह आपके हवाले कर रही हूँ।
उसने कागज़ अजय की ओर बढ़ा दिए। अजय ने चारों पेज लेकर सीधे फैला लिए। लिखावट देखते ही वो समझ गया कि बहुत ही जल्दी जल्दी लिखे गए थे। उसने पढ़ा, डियर मम्मी, समझ नहीं आता आपको कैसे बताऊँ। मेरा दिमाग ठिकाने नहीं है। दहशत के मारे मेरी जान निकली जा रही है। मेरे हाथों एक आदमी का खून हो गया और उसकी लाश बेडरूम में पड़ी है। मैंने उसे शूट कर दिया था। उसी रिवॉल्वर से जो करीब तीन साल पहले आपने मुझे दिलाई थी। मैंने तो सोचा तक नहीं था कि कभी इसे इस्तेमाल करूँगी। आप जानती हैं मैंने पहले कभी रिवॉल्वर नहीं चलाई। मुझे सिर्फ इतना पता था कि वो चलाई कैसे जाती है, लेकिन आज पहली बार पता चला कि वो कितनी आसानी से चल जाती है। ट्रिगर खींचते ही बस गोलियां चल पड़ी। मैं जानती हूँ आपको मेरी ये बातें बहुत अजीब लगेंगी। मैं शुरू से आपको सारा किस्सा बयान करती हूँ। मैं स्वेट के से के बाहर कमरे में बैठी आपका इंतज़ार कर रही थी। मैंने बेल बॉय से आपके लिए विस्की की बोतल, बर्फ़, सोडा और एक गिलास मंगा लिए थे ताकि आप दो एक ड्रिंक लेकर हवाई सफ़र की थकान मिटा सकें। मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। मेरा ख्याल है कि आपका इंतज़ार करते करते मैं शायद ऊँघने लगी थी। अचानक दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनकर मैं जाग गई। मैंने ध्यान नहीं दिया कि उस वक्त कितना टाइम था। मैंने समझा आप आ गई थी, इसलिए मैं उठी और दरवाज़ा खोल दिया, मगर आपकी जगह बाहर एक आदमी खड़ा था। मैं एकाएक समझ नहीं सकी कि क्या किया जाए। शायद तब तक मुझ पर नींद का असर बाकी था। बाहर मौजूद वो आदमी मेरे लिए बिल्कुल अजनबी था। उसे पहले कभी मैंने नहीं देखा था। उसके मुंह से शराब की तेज बू आ रही थी। उसके लिबास और शक्ल सूरत से मुझे घिन सी आ रही थी। लेकिन उसने बड़ी अजीब सी निगाहों से मुझे घूरते हुए देखा और पूछा कि कांता कहाँ है। मैं शायद तब तक भी सही ढंग से सोच पाने की स्थिति में नहीं थी और शायद यही वजह थी कि उसके मुंह पर दरवाज़ा बंद करने के बजाय मैंने कहा, वो अभी यहाँ नहीं है और आप कौन? जवाब देने के बजाय वो कुटिलतापूर्वक मुस्कुराया और मुझे धकेल कर अंदर आ गया और सीधे सोफे के सामने मेज़ पर रखी बोतल की ओर बढ़ गया जो मैंने आपके लिए मंगाई हुई थी। उसने गर्दन घुमाकर मेरी ओर देखा, बोला, कांता जब यहाँ आएगी तो तुम्हें बता देगी कि मैं कौन हूँ। तुम विक्की हो ना? उसने बोतल की सील तोड़कर ढक्कन खोला और आधे से भी ज़्यादा गिलास भरकर एक ही बार में पी गया। मुझ पर घबराहट सवार होने लगी थी। मम्मी, वो आपका मेरा नाम जानता था और उसकी बातों से लगता था कि उसको आपके आने की न सिर्फ जानकारी थी बल्कि वो आपसे मिलना भी ज़रूर चाहता था। मैं बड़ी ही अजीब सी दुविधा में पड़ गई। पिछले करीब दो साल मैंने आपसे दूर बेंगलोर में गुजारे थे।
और आपके सभी परिचितों को तो मैं नहीं जानती, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि बम्बई में प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, राइटर्स वगैरह के अलावा फिल्म इंडस्ट्री के और भी सभी तरह के लोगों से आपका वास्ता पड़ता है। इसलिए मैंने सोचा वो भी आपके परिचितों में से एक ही होगा और आपने यहाँ विराटनगर में उससे मुलाकात तय की होगी। लिहाजा मैंने कोई फसाद करना मुनासिब नहीं समझा और उसे बता दिया कि मैं विकी ही हूँ और ये भी कि आप बस पहुँचने वाली हैं। उसने कहा ठीक है, वो इंतज़ार करेगा। फिर वो बोला आपके इंतज़ार के दौरान मुझे उसका दिल बहलाना चाहिए। और ये सुनकर मैं मन ही मन काँप गई। मम्मी, उसके इरादे नेक नहीं थे, मुझ पर दहशत सवार होने लगी। हालांकि उम्र के लिहाज से वो मेरे बाप जैसा था, लेकिन वो जिस ललचाई नज़रों से मुझे देखता हुआ बार बार अपने होठों पर जीभ फैला रहा था, उससे उसकी बदनीयती का साफ जाहिर हो रही थी। वो पहले से ही काफ़ी पिए हुए लगता था और फिर भी उसने दोबारा ड्रिंक बनाना शुरू कर दिया। मेरा डर के मारे बुरा हाल हो चला था। एक बार मेरे जी में आया कि स्वेट से बाहर।